दोस्तों, मुंबई से एक बहुत ही बुरी खबर निकल के आ रही है। आपको बता दें कि मिर्जापुर टू में ललित का किरदार निभाने वाले brahma mishra अब इस दुनिया में नहीं रहे, उनका निधन हो चुका है। और इस खबर को सुनने के बाद उनके फैंस भी चकित है, अचंभित है कि आखिरकार उनके साथ ऐसा क्या हुआ। बत्तीस वर्ष की आयु में जो brahma mishra है वो इंडस्ट्रीज को कैसे छोड़कर चले गए और आखिरकार ऐसा क्या हुआ brahma mishra के साथ कि उनका निधन बत्तीस वर्ष की आयु में हो गया। तो आपको बता दें कि उनतीस नवंबर को उनके सीने में दर्द हुआ था, जहां से वो डॉक्टर के पास गए थे, जहां उन्होंने परामर्श लिया और परामर्श लेने के बाद वहां से उन्हें कुछ दवाइयां दी गई थी। उन दवाइयों को लेकर वो अपने घर चले गए थे, अपने मुंबई में स्थित फ्लैट में चले गए थे, जहां वो अपने बाथरूम में गए, जहां उनका निधन हो गया। लेकिन इस बात की खबर किसी को नहीं चली और जैसे ही तीन दिन बाद, मतलब आज सुबह इस बात का पता चला कि उनके फ्लैट से बदबू आ रही है, तो वहां के लोगों ने, स्थानीय लोगों ने, जो पड़ोसी है, उन्होंने पुलिस को इन्फॉर्म किया और फिर पुलिस ने उनके फ्लैट के अंदर जैसे ही एंट्री की और उनके बाथरूम को खोला गया तो उनकी जो बॉडी है वो गल चुकी थी, वो सड़ चुकी थी, जहां से बहुत ही बुरी बदबू आ रही थी और उन्हें वहां से मुंबई के कॉपर हॉस्पिटल में ले जाया गया, जहां से डॉक्टरों का ये कहना है कि उनको हार्ट अटैक आया था, जहां से ये जो खबर है वो आग की तरफ फैल गई। उनके फैंस के पास जैसे ही ये खबर पहुंची तो हर कोई चकित रह गया कि आखिरकार एक बत्तीस वर्षीय यंग एक्टर इस दुनिया को कैसे छोड़कर चला गया। वही आपको बता दें कि मिर्जापुर टू के बाद ललित जो किरदार था मिर्जापुर में brahma mishra, वो काफी पॉपुलर था। वही उनके मीम्स भी काफी पॉपुलर है आज भी। और जैसे ही मिर्जापुर टू वेब सीरीज आई थी, जिसके बाद उनके मीम्स सोशल मीडिया पर काफी वायरल हुए थे। लेकिन अब जैसे ही ये खबर निकल के आई कि brahma mishra अब इस दुनिया में नहीं रहे, तो ये बहुत ही दुखद खबर थी हर फैंस के लिए। वही दोस्तों आपको बता दें कि जो brahma mishra है उन्होंने दो हज़ार तेरह में बॉलीवुड फिल्म चोर चोर चुपर चोर से उन्होंने डेब्यू किया था। वही उन्होंने दंगल और केसरी जैसी फिल्मों में भी काम किया हुआ था। लेकिन अब ये खबर हर किसी का दिल दुखा रही है, हर किसी को चकित कर रही है कि उनका जो चहेता कलाकार है वो अब इस दुनिया में नहीं रहा, वो सबको छोड़कर चला गया है। बाकी दोस्तों brahma mishra के निधन के बाद आपकी क्या राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। वही अगर आप भी brahma mishra को श्रद्धांजलि अर्पित करना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में श्रद्धांजलि अर्पित जरूर करें। मिलते हैं एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।